हेलो गाइस, welcome back. आज हम बात करने जा रहे हैं शोबीज़ की दुनिया की। शोबीज़ में कुछ ऐसे सितारे भी हैं जो कि डॉक्टर होने के साथ साथ एक्टिंग और मॉडलिंग का काम भी करते हैं। जिन लोगों ने अपने प्रोफेशनल होने के साथ साथ एक्टिंग और मॉडलिंग का काम भी जारी रखा। इनमें से कुछ सितारों ने एक्टिंग और मॉडलिंग को अहमियत दी, बल्कि कुछ ने अपने प्रोफेशन को अहमियत दी। तो हम बात करने जा रहे हैं चंद ऐसे सितारों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे शाइस्ता लोधी की। शाइस्ता लोधी को तो हम लोगों ने देखा ही होगा। ये होस्टिंग भी करती हैं, एक्टिंग भी करती हैं और ड्रामा सीरियल में काम भी करती हैं। इसके साथ साथ ये अपने प्रोफेशन को भी साथ जारी रखे हुए हैं। ये एज अ प्रोफेशन सर्जन हैं। ये लोगों की स्किन को खूबसूरत बनाती हैं। ये अपने काम की तस्वीर आहिस्ता आहिस्ता सोशल मीडिया पर शेयर करती रहती हैं। इनकी कुछ तस्वीर तो आप लोगों ने भी सोशल मीडिया पर देखी ही होंगी। ये अपने प्रोफेशन को जारी रखे हुए हैं, जबकि ये एक्टिंग, मॉडलिंग और होस्टिंग भी कर चुकी हैं। इनकी तस्वीर आप लोग अक्सर सोशल मीडिया पे देखते ही होंगे। सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि इस तरह की आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। दूसरे नंबर पर हैं नादिया हुसैन, जो कि M B B S doctor हैं। इन्होंने जिन्नाह कॉलेज से अपनी तालीम मुकम्मल की। ये कॉस्मेटिक सर्जन हैं। इनका अपना एक सैलून भी है और ब्रांड भी है। इसके साथ साथ हमने इनको अक्सर मॉडलिंग और होस्टिंग करते हुए भी देखा। तीसरे नंबर पर हैं फ़हद मिर्ज़ा, जो कि सरवत गिलानी के शोहर हैं। एज़ अ प्रोफेशन ये M B B S doctor हैं। M B B S doctor होने के साथ साथ ये प्लास्टिक सर्जन भी हैं। इन्होंने लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में जॉब शुरू की। जॉब के साथ साथ ये अपने प्रोफेशन की, अपने काम की कुछ तस्वीर सोशल मीडिया पर अक्सर शेयर करते ही रहते हैं। इनको अक्सर हमने सोशल मीडिया पर भी देखा। इसके साथ साथ इन्होंने एक्टिंग, मॉडलिंग का काम भी साथ जारी रखा। अब हम बात करने जा रहे हैं अदील चौधरी की, जिनको आपने बहुत सारे ड्रामा सीरियल्स में भी देखा। ये एक्टर भी हैं, मॉडल भी हैं और सिंगर भी हैं। एज अ प्रोफेशन ये डेंटल भी हैं, ये डेंटिस्ट हैं। इन्होंने अपनी तालीम डिग्री कॉलेज लाहौर से हासिल की। इनको तो बॉलीवुड में काम करने की ऑफ़र भी हुई। इन्होंने ज़्यादा अहमियत एक्टिंग और मॉडलिंग को दी और अपने प्रोफेशन से दूरी इख्तियार की। अब हम बात कर रहे हैं आमना शेख की। ये न्यूयॉर्क में पैदा हुई और अपनी तालीम भी न्यूयॉर्क से ही हासिल की। ये एज अ प्रोफेशनल फार्मासिस्ट हैं। इनकी तस्वीर भी आपने सोशल मीडिया पर देखी ही होंगी। इसके बाद हैं मुज़ना इब्राहिम। ये अफ्रीका में पैदा हुई। ये फिजिशियन हैं। ये बहुत ही पुरएतमाद और पुरजोश हैं। इन्होंने डॉक्टर होने के साथ साथ बहुत सारे और प्रोफेशंस में भी काम किया। इनको ये लगता है कि ये डॉक्टर होने के साथ साथ और भी बहुत सारे काम सर अंजाम दे सकती हैं। ये बहुत पुरएतमाद है, ये बहुत कॉन्फिडेंट और पुरजोश हैं।
इसके साथ साथ ये एक्टिंग भी करती हैं और मॉडलिंग भी करती हैं। इनको अक्सर हमने एक्टिंग और मॉडलिंग करते तो देखा ही है। इसके बाद हम बात करेंगे आयशा गुल की। आयशा गुल को तो आपने ड्रामा सीरियल में देखा ही होगा। ये एक्टर भी हैं, मॉडल भी हैं और एमबीबीएस डॉक्टर भी हैं। प्रोफेशन के हिसाब से ये एक डॉक्टर हैं और किर्गिस्तान मेडिकल एकेडमी से उन्होंने अपनी तालीम हासिल की। ये प्लास्टिक सर्जन हैं। ये इस वक्त दुबई में मुकीम हैं। इनके बहुत सारे ड्रामा सीरियल्स तो आप लोगों ने भी देखे होंगे जो कि हाल ही में अपना काम सर अंजाम दे रही हैं। इसके बाद हम बात करेंगे फ़राह हुसैन की, जो कि होस्ट भी हैं और डॉक्टर भी हैं। इनकी प्यारी सी तस्वीर तो आपने सोशल मीडिया पर देखी ही होंगी। इसके बाद हम बात करेंगे फजीला अब्बास की। फजीला अब्बास डॉक्टर होने के साथ साथ एक्टर भी हैं, जो कि हमज़ा अली अब्बासी की बहन हैं। ये डर्माटोलॉजिस्ट हैं। इनका प्रोफेशन डर्माटोलॉजिस्ट है। इन्होंने एक्टिंग के साथ साथ अपने प्रोफेशन को भी बहुत अहमियत दी और अपने प्रोफेशन में भी काम करती हुई नज़र आई हैं। अब हम बात करेंगे सैयद जिब्रान की, जो कि रावलपिंडी में मुकीम हैं, जो कि एमबीबीएस डॉक्टर हैं। इनके दोस्त ने इनको मशवरा दिया कि ये अपना प्रोफेशन छोड़कर कमर्शियल में काम करें। इन्होंने ड्रामा सीरियल रांझा रांझा से काफ़ी शोहरत हासिल की। शोहरत हासिल करने के बाद इन्होंने अपने प्रोफेशन को अलविदा कह दिया। एक्टिंग, होस्टिंग और मॉडलिंग का काम जारी रखा। इनकी तस्वीर तो अक्सर आपने सोशल मीडिया पर देखी ही होंगी। इन्होंने अपने प्रोफेशन को अलविदा कह के एक्टिंग, होस्टिंग का काम जारी रखा। अब हम बात करेंगे शाहिद मसूद की, जो कि बहुत अच्छे होस्ट भी हैं और एक्टर भी हैं। एक्टिंग के साथ साथ इन्होंने अपने प्रोफेशन को भी जारी रखा। अब हम बात करेंगे सलमान अहमद की, जो कि जुनून ब्रांड के मेंबर हैं, जो कि New York city New York city में यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं और डॉक्टर भी हैं और बहुत अच्छे मुसन्निफ़ भी हैं। आखिर पे आ जाते हैं इजाज़ फ़ारिस, जो कि आरजे होने के साथ साथ हिस्टोपैथोलॉजिकल भी हैं और प्रोफेसर भी हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस तरह की मज़ीद आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके और आप लोग शोबिज़ इंडस्ट्री के प्यारे प्यारे सितारों की ख़बरों से बाखबर रह सकें। शुक्रिया।